गुड इवनिंग फ्रेंड्स। दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम है कि इस समय मैं आपको ULYSSES पोएम करा रहा हूँ, जो कि अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन की लिखी हुई एक मोस्ट फेमस पोएम है, ड्रामेटिक पर्सोनी है, टेनिसन का लिखा हुआ, तो वो मैं आपको करा रहा हूँ। और आप जानते हैं कि जो ULYSSES मैं करा रहा हूँ उसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ पोएम का, कि क्या इसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड रहा, ULYSSES कौन था, उसने किस युद्ध में हिस्सा लिया था और इस पोएम में जो ULYSSES दिखाया गया है वो ULYSSES कैसा है, वो सभी बातें हम कर चुके हैं। तो दोस्तों स्टार्ट करेंगे हम आज की पोएम जो ULYSSES है, सेकंड पार्ट। लेकिन उससे पहले एक छोटा सा रिवीजन जो मैंने अभी तक आपको कराया है टेनिसन का और ULYSSES पोएम का, वो मैं आपका करा देता हूँ। सबसे पहले हम बात करेंगे टेनिसन की। टेनिसन का जो बर्थ था दोस्तों वो अगस्त सिक्स एटीन हंड्रेड नाइन में सोमर्सबाय रिक्ट्री लिंकनशायर में हुआ था। इनके फादर जॉर्ज क्लेटॉन थे और आपको मालूम होगा कि इनके फादर ने इनको अर्ली एजुकेशन जो दी थी मेन इनके फादर ने ही इनको दी थी। इनके जो दो भाई जिनका नाम फ्रेडरिक टेनिसन और चार्ल्स टेनिसन था, वो रेप्यूटेड पोइट रहे। और इसके साथ साथ जब ये सात साल की उम्र इनकी थी तो इन्होंने अपनी एजुकेशन स्टार्ट की थी। इनको नेबरिंग स्कूल ग्रामर स्कूल लाउथ में भेजा गया था, लेकिन ट्वेल्व ईयर्स की एज में उन्होंने वो छोड़ दिया। उसके बाद इन्होंने अपने फादर के अंडर स्टडी की। इनके फादर ने इनको पढ़ाया था और इनके फादर इनकी राइटिंग स्किल से, क्योंकि बचपन से ही इन्होंने लिखना चालू कर दिया था, तो उससे वो बहुत इम्प्रेस हुए और उन्होंने यहाँ तक कि ये कह दिया था कि एक दिन जब अल्फ्रेड की मृत्यु होगी तो उसकी मृत्यु के बाद में वो जो महान राइटर्स रहे हैं उनमें काउंट किया जाएगा, उन लेखकों की श्रेणी में टेनिसन को काउंट किया जाएगा। जो टेनिसन थे वो कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी गए 1828 में फॉर हायर एजुकेशन। वहाँ पर इन्हें इनकी पोएम टिम्बकटू के लिए चांसलर मेडल भी मिला टेनिसन को। और लेकिन इन्होंने 1831 में यूनिवर्सिटी को बिना डिग्री लिए छोड़ दिया था। उस समय इनकी मुलाकात इनके दोस्त आर्थर हेनरी हेलम से हुई थी। वो आर्थर हेनरी हेलम जिनको टेनिसन ने इन मेमोरियम और ब्रेक ब्रेक जैसी ग्रेट पोएम्स अपनी डेडिकेटेड की थी और बहुत ज़्यादा लगाव था इनका आर्थर हेनरी हेलम के साथ। इसके बाद दोस्तों इनकी पोएम ऑफ 1832 आती हैं जो कि इनके कलेक्शन के रूप में अपीयर होती हैं, जिसमें the lady of Shalott, the lotus eaters, Fatima, dream of fair women ये हमें देखने को मिलती हैं। इसके बाद दोस्तों पोएम्स ऑफ 1842 की बात अगर जो हम करें तो इसमें Ulysses, Morte d'Arthur, the gardener's daughter, Dora, the princess, the lady of Shalott and the lotus eaters का रिवाइज्ड एडिशन इसमें देखने को मिलता है। इन 1850, 1850 की बात करें दोस्तों तो इन मेमोरियम, जो कि आर्थर हेनरी हेलम को डेडिकेट की गई। इसके अलावा मॉड, मॉड से इनको एक अलग पहचान मिली। आइडल्स ऑफ किंग, ये इनके मतलब वर्क हमें देखने को मिले। दोस्तों ऐसा नहीं कि इन्होंने प्ले ड्रामे के क्षेत्र में काम नहीं किया, किया था, बट वो पॉपुलैरिटी, वो इमेज इनकी नहीं क्रिएट हो पाई वहाँ पर उस फील्ड में। इसके बाद 1853 से 1869 तक टेनिसन जो थे वो फेरिंगफोर्ड आइल ऑफ वेट में रहे और 1886 से इनके जो दुख भरे दिन थे वो स्टार्ट हो गए थे और at the age of 84 he died away, इनकी मृत्यु हो गई थी और वेस्टमिंस्टर एबे में इनका फ्यूनरल प्रोसेशन किया गया था। इनके बारे में कार्लिल क्या कहते हैं? कार्लिल ये कहते हैं टेनिसन एक ऐसे व्यक्ति थे जो सॉलिटरी सैड थे, जो कि ग्लूम में रहते थे और अपने साथ एक अराजकता की स्थिति में वो रहा करते थे। Tennyson discipline, law and order में बिलीव करते थे। टेनिसन जो थे वो डीप रिलीजियस फीलिंग वाले व्यक्ति थे। टेनिसन ने अपने आप को पॉलिटिक्स से दूर रखा था। टेनिसन जो थे वो एक ट्रू पैट्रियोट के रूप में हमें दिखाई पड़ते हैं। तो ये फैक्ट्स टेनिसन की लाइफ के बारे में दोस्तों मैंने आपको एक छोटा सा रिवीजन कराया। अब मैं रिवीजन करा देता हूँ जितने पैसेजेस मैंने आपको अभी तक यूलिसिस के पढ़ाए हैं। पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि यूलिसिस कौन। यूलिसिस इथाका ग्रीक का राजा था। ट्रोजन वॉर का एक हीरो रहा यूलिसिस। ट्रोजन वॉर वो वार जो ग्रीक और ट्रॉय के बीच में लड़ा गया था। अब मैं उसे पूरा रिपीट नहीं करूंगा दोस्तों, अगर जो आपने मेरी प्रीवियस वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ उसे ज़रूर देख लें, उससे आपको पूरी हिस्ट्री ऑफ ट्रोजन्स पता चल जाएगा। ट्रोजन वॉर की हिस्ट्री, वो युद्ध जो 10 साल तक चला था, जो हेलन की वजह से हुआ था और क्या-क्या उस युद्ध में हुआ, वो सारे फैक्ट आपको उसमें मिल जाएंगे, तो उसको आप अच्छी तरह पढ़ लें। लेकिन यहाँ पर जो यूलिसिस है ये है तो ट्रोजन वॉर का योद्धा ही, लेकिन यह बूढ़ा हो चुका है। लेकिन बूढ़े होने पर भी बहुत आशावादी है ये। इसके विचार बहुत सकारात्मक हैं और वही सकारात्मक विचार इसको आगे बढ़ने की प्रेरणा देते हैं, एडवेंचर्स पर जाने की प्रेरणा देते हैं। तभी तो यूलिसिस कहता है कि छोटे से लाभ के लिए, फर्स्ट पैराग्राफ में वो बोलता है कि छोटे मोटे लाभ के लिए एक अंगीठी के मध्य बैठकर, इन बंजर जो चट्टानें हैं उनके बीच में रहकर और अपनी बूढ़ी स्त्री के साथ रहकर नहीं रह सकता मैं। वो ये कहता है कि मैं थोड़े से लाभ के लिए अपने इस साम्राज्य में नहीं रहना चाहूँगा। इस जैसे एक बूढ़ा व्यक्ति होता है वह अंगीठी के पास बैठकर हाथ पैर सेकने लगता है, उस तरह से यूलिसिस कहता है मैं नहीं कर सकता, मैं इन बंजर चट्टानों में नहीं रह सकता, मेरी पत्नी भी अब बूढ़ी हो चुकी है, मेरे किसी काम की नहीं है। तो क्या यूलिसिस बूढ़ा नहीं हुआ होगा? यूलिसिस भी बूढ़ा हो चुका है, लेकिन उसकी पत्नी जो है वो फिजिकली और मेंटली दोनों रूप से बूढ़ी हो चुकी है। इस वजह से वो कहता है क्योंकि यूलिसिस मेंटली ओल्ड नहीं हुआ है, और जब मेंटली इंसान ओल्ड नहीं होता तो उसका शरीर भी उसके दिमाग को फॉलो करता है, वो आगे बढ़ता है। कहता है I met and dole unequal laws unto the savage race, कि मैंने देखा है, मैंने बहुत अनुभव लिया है किस चीज़ का, अनइक्वल लॉस का। मेरे जो साम्राज्य में जो कानून है वो बहुत अनइक्वल हैं और लोग बहुत जंगली टाइप के हैं, इनको चीज़ों को कलेक्ट करना, सोना, खाना, बस यही आता है। इसके अलावा इनको ये नहीं पता कि मैं कौन हूँ, इनको अपने राजा के बारे में नहीं पता कि इनका राजा कौन है। तो ऐसे राज्य में टेनिसन नहीं रहना चाहता है और वो ये कहता है कि मैं यात्रा से आराम नहीं कर सकता हूँ, मैं तो जीवन का आनंद लूँगा और मृत्यु तक जीवन का आनंद लूँगा। मैंने अपनी ज़िंदगी में बहुत आनंद लिया है, मैंने अपनी ज़िंदगी में बहुत कष्ट सहे हैं, उनके साथ जो लोग मुझे प्यार करते हैं उनके साथ मैंने ये किया है, अकेले में नदी के किनारे पर। और उस समय जब स-, जो स-, जो सितारे तारे होते हैं, पांच सितारों का जो क्लस्टर होता है जो समुद्र में दिखाई पड़ता है उस समय, और जब जो वो लहरें होती हैं वो घ-, घनी सी होती चली जाती हैं, उस समय भी मैंने जीवन को देखा है। तो कहने का मतलब मैंने जीवन के हर क्षेत्र को, हर मौसम को मैंने महसूस किया है। वो ये कहता है कि मैं एक फेमस पर्सनैलिटी रहा हूँ, मेरा एक नाम रहा है और मैं हमेशा एक हंग्री हार्ट लिए बैठता हूँ। हंग्री हार्ट यानी कि एक भूखा हृदय। भूखा हृदय किस रूप में? भूखा हृदय एडवेंचर्स के लिए, आगे बढ़ने के लिए, प्रोग्रेस पर जाने के लिए, पाथ ऑफ एडवांसमेंट पर जाने के लिए। वो ये कहता है कि मेरा जो हृदय है वो भूखा हृदय है। मैंने बहुत देखा है और जाना है। किसको देखा और जाना है? सिटीज़ ऑफ मैन को देखा जाना है। जो शहर के लोग हैं उनको देखा है मैंने, उनके मैनर्स को मैंने देखा है, उनके क्लाइमेट को मैंने देखा है, काउंसिल्स को मैंने देखा है, गवर्नमेंट्स को मैंने देखा है। केवल मैं ही नहीं बल्कि वो भी सम्मान का पात्र हैं। तो वो ये कहता है कि मैं सब चीज़ों से परिचित हूँ, मैं मैनर्स से, मैं क्लाइमेट से, मैं काउंसिल से, मैं गवर्नमेंट से, सब चीज़ से परिचित हूँ और वो व्यक्ति जो मेरे जीवन में इस बात का हिस्सा रहे वो सभी सम्मान का पात्र है। इसके अलावा वो कहता है कि मैंने अपने दोस्तों के साथ जंग लड़ी ट्रॉय के मैदान में। दोस्तों ये वही ट्रोजन वॉर का जिक्र आ चुका है जो ग्रीक और ट्रॉय के बीच में हुआ था, जिसकी पूरी हिस्ट्री मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताई थी। तो वो कहता है कि मैं जिनसे भी मिला हूं वो मेरे जीवन का हिस्सा रहे हैं, और लेकिन जितना भी मैं अनुभव प्राप्त करता हूं वो मुझे अधूरा सा लगता है। जितना भी मैं आगे बढ़ता हूं तो पीछे का धुंधला होता चला जाता है और आगे का मुझे वो जो अनट्रेवल्ड वर्ल्ड है जिसमें मैं अभी गया नहीं हूं, वो अनट्रेवल्ड वर्ल्ड मुझे दिखाई पड़ता है।
जब भी मैं आगे बढ़ता चला जाता हूँ। और वो ये कहता है कि कितना निरर्थक होगा अगर जो मैं रुक जाऊँ, और किस प्रकार से, जैसे कि एक जंग लगी तलवार होती है जो बिना चमक के यूज में नहीं आती, उस प्रकार से मैं रुक जाऊँ बेकार है। मेरा जीवन ऐसे हो जाएगा जैसे कि जीवन में सांसें ही ना हो, उस प्रकार से जीवन हो जाएगा। और जीवन के बाद अगर मुझे जीवन भी मिले तो वो भी मेरे लिए कम होगा इन साहसिक यात्राओं के लिए। एक छोटा सा जीवन जो मेरे पास बचा है उसके हर एक क्षण को मैं बचाकर चलना चाहता हूं। और किससे बचाकर चलना चाहता हूं? मृत्यु से बचाकर चलना चाहता, चाहता हूं, ताकि मैं कुछ नया कर सकूं, कुछ आगे कर सकूं, कुछ आगे बढ़ सकूं। तो दोस्तों यहां तक मैंने आपको ये पोएम पढ़ा दी थी। अब इससे आगे की अब मैं स्टार्ट करने वाला हूं। Just give me 1 minute. तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आगे का पैसेज। और यहां पर जो पॉइंट है वो क्या कहता है, पैसेज नंबर 6 है ये। And while it were for some 3 suns to store and hoard myself. While it were, vile a kind of hatred, घृणा को बोलते हैं दोस्तों वाइल। कहते हैं कितना घृणात्मक होगा। ULYSSES कहता है कि ये बड़ा एक हेटफुल एक्ट होगा। फॉर सम 3 सन्स। अब ये दोस्तों ये जो यहाँ पर ये दिया हुआ है सन्स, ये सन्स जो है सूरज के लिए नहीं, ये ईयर्स के लिए है, साल के लिए। For 3 suns to store and hoard myself, कि मैं 3 सालों तक अपने को किस चीज़ में लगा दूं, स्टोर एंड होर्ड, कि चीज़ों को कलेक्ट करने में, उनको उठाकर रखने में, जोड़ने में, कलेक्ट करने में मैं अपना समय व्यतीत कर दूं, ये तो बड़ा घृणात्मक होगा। तो कहने का मतलब ULYSSES का ये है, अब मैं काफ़ी वृद्ध हो चुका हूँ, ज़्यादा से ज़्यादा 3 साल और जी लूँगा, और इन 3 सालों में मैं तब भी मैं वो हाय मरी करता रहूँ कि चीज़ों को उठाने में, जोड़ने में लगा रहूँ, तो ये मेरे लिए बड़ा निंदनीय होगा, बड़ा घृणात्मक होगा। नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकता, ऐसा ULYSSES का मानना है। कहता है this grey spirit, grey spirit का मतलब ओल्ड मैन, बूढ़ा, बूढ़ी आत्मा। वो कहता है ये जो बूढ़ा शरीर है ना, ये जो उम्र का तकाजा लिए हुए ये जो शरीर है, यर्निंग इन डिजायर, ये आज भी इच्छाओं से परिपूर्ण है।
इसमें आज भी बहुत तीव्र इच्छाएं हैं। To follow knowledge like a sinking star, मैं तो आज भी ज्ञान की प्राप्ति करना चाहता हूं। फॉलो नॉलेज मतलब ज्ञान को प्राप्त करना, और किसकी तरह? सिंकिंग स्टार की तरह। जो एक तारा होता है दोस्तों, जो आकाश में पास होकर, आकाश से होकर गुजरने वाला जो एक तारा होता है, उसकी बात की गई है, जो कि ज्ञान का प्रतीक है। तो वो कहता है कि मैं तो एक सिंकिंग स्टार की तरह ज्ञान को प्राप्त करना चाहता हूं, beyond the utmost bound of human thought, मानव के विचारों से कहीं दूर हटके, जितना ऑर्डिनरी मैन सोचते हैं उनको सोचने दो, लेकिन उन विचारों से भी अलग हटके मैं आगे बढ़ना चाहता हूं, मैं आगे जाना चाहता हूं, उस स्थान को मैं प्राप्त करना चाहता हूं, ऐसा ULYSSES का मानना है। लेकिन अब सोचिए जरा, अगर राजा अपना राजकाज छोड़कर घूमने निकल जाएगा, यात्राओं पर निकल जाएगा, तो भैया उसके राज्य का क्या होगा? कौन संभालेगा उसके राज्य को? क्या होगा उसके राज्य में? तो उसकी चिंता ULYSSES को नहीं है। क्यों नहीं है? आगे वाले पैसेज में देखिए। दिस इज माय सन, यहां पर ULYSSES जो है हमें एड्रेस कराते हैं किससे? अपने बेटे से। तो दोस्तों चलो ULYSSES के बेटे से भी मुलाकात कर लेते हैं। क्या बताते हैं ULYSSES अपने बेटे के बारे में, सुनिए। This is my son, my mine own Telemachus, ये मेरा बेटा है, मेरा अपना टेलीमेकस, ओन टेलीमेकस। जबकि बेटे के लिए कभी हम ये नहीं कहते कि मेरा अपना बेटा, ऑन वर्ड यूज नहीं करते हैं हम, लेकिन ये एम्फेसिस करने के लिए, लोगों को दिखाने के लिए ये यहां पर ऑन वर्ड का यूज किया गया है। कहते हैं ये मेरा बेटा है, मेरा अपना टेलीमेकस। क्वेश्चन ये भी आ जाता है, ULYSSES के बेटे का नाम क्या था? टेलीमेकस था। तो वो ये कहते हैं कि ये मेरा बेटा है, मेरा अपना Telemachus, to whom I leave this sceptre and isle. वो ये कहते हैं कि जिसके लिए मैं जो ये राज शक्ति है, स्कैप्चर मतलब जो ये किंगशिप होती है, जो राजा की शक्ति होती है, ये मैं छोड़ देता हूं। अपनी जो किंगली पावर है वो ULYSSES किसको देना चाहता है? अपने बेटे टेलीमेकस को। तो तभी तो वो ये कहता है कि ये मेरा बेटा है, मेरा अपना टेलीमेकस, जिसको मैं ये जो राज्य की शक्ति है ये मैं छोड़ देता हूं। एंड द आइल, और ये जो आइलैंड है इथाका का, जो इथाका आइलैंड की बात की गई है, आइल मतलब जो इथाका आइलैंड को वो कहते हैं कि ये जो इथाका का द्वीप है ये मैं इसके हवाले करता हूं। वो गाना सुना है तुम्हें तुमने दोस्तों कि अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों, तो ये वही सिचुएशन है। वो टेलीमेकस के लिए कहता है कि बेटा अब तुम संभालो।
मैं तो बस चलता हूं। तो वो ये कहता है कि ये मेरा अपना बेटा है, मेरा टेलीमिकस, जिसके लिए मैं अपनी किंगली पार और अपना ये जो इथाका द्वीप है ये मैं छोड़कर चला जाऊंगा। वेल लव्ड ऑफ मी, बहुत प्यारा है मेरा बेटा। क्या कहता है ULYSSES? ULYSSES ये कहता है कि मेरा बेटा बहुत प्यारा है, टेलीमिकस बहुत प्यारा है। डिस्कर्निंग टू फुलफिल, डिस्कर्निंग मतलब क्लेवर है, और क्लेवर बहुत जिसको कहते हैं एक बुद्धिमान, इंटेलेक्चुअल लेवल उसका बहुत अच्छा है, आईक्यू लेवल उसका बहुत स्ट्रांग है। तो वो ये कहता है कि बहुत प्यारा है मेरा बेटा, बहुत बुद्धिमान भी है। To fulfil this labour by slow prudence to make mild rugged people. इतना बुद्धिशाली है कि वो अपनी मेहनत से क्या करेगा? बाय स्लो प्रूडेंस, धीरे धीरे, प्रूडेंस मतलब दूरदर्शी है, अपनी दूरदर्शिता से दूर की सोचने वाला है मेरा बेटा टेलीमिकस, मतलब डीप थिंकर है वो। जो टेलीमिकस है वो एक डीप थिंकर है, एनालाइज करता है चीज़ों को, दूर की सोचता है, तो एक प्रूडेंस उसको कहा गया है। स्लो प्रूडेंस से, अपने धीमी धीमी दूर की सोचने से, to make mild rugged people, वो क्या करेगा? जो रग्ड पीपल हैं, रग्ड पीपल जैसा कि उसने पहले भी कहा था कि सेवेज हैं मेरे यहाँ के लोग, जंगली हैं, असभ्य हैं, अनएजुकेटेड हैं, तो उनको वो क्या बना देगा? माइल्ड बना देगा। रग्ड पीपल को माइल्ड बना देगा। कहने का मतलब जो अनएजुकेटेड पीपल हैं, जो इंटेलिजेंट नहीं है, जो अनसिविलाइज्ड, अनसिविलाइज्ड हैं, उनको वो योग्य बना देगा। और कैसे बना देगा? बाय स्लो प्रूडेंस, अपने स्लो प्रूडेंस से उनको वो माइल्ड बना देगा। बाय थ्रू सॉफ्ट डिग्रीज, कैसे? अपने जो मैनर्स हैं, अपने जो तौर तरीके हैं, उनसे वो उनको सॉफ्ट बना देगा। Subdue them to the useful and good, और इसके साथ साथ वो उनको अच्छे कार्यों की तरफ मोड़ने की कोशिश करेगा कि ताकि वो लोग क्या काम करें, अच्छे काम करें और वो जो है चीज़ों को समझें, क्योंकि वहाँ के लोग कैसे हैं, राज्य के राजा का ही नहीं पता उनको, तो उनका राजा कौन है, तो बेवकूफ़ लोग हैं। उनको वो टेलीमिकस जो है, टेलीमिकस पर ULYSSES को इतना विश्वास है अपने बेटे पर, तो वो कहता है कि मेरा बेटा बहुत अच्छा है, बहुत प्यारा है, बहुत इंटेलिजेंट है, इसके अंदर स्लो प्रूडेंस है और अपने इसी स्लो प्रूडेंस से ये जो रग्ड पीपल हैं उनको ये माइल्ड बना देगा। इस तरह का मेरा बेटा है। इसके बाद दोस्तों आगे बढ़िए, आगे देखते हैं हम क्या कहता है वो।
Most blameless is he, most blameless, उस पर कोई आरोप नहीं लगा, आज तक भी कोई आरोप नहीं लगा। क्योंकि दोस्तों आपने देखा होगा, आप भी कोई फॉर्म भरते हैं तो उसमें पूछा जाता है कि कोई आपका पुलिस रिकॉर्ड तो नहीं है, कोई ख़राब रिकॉर्ड। तो ऐसे ही यहाँ पर जब राजा बनने की बात है तो यहाँ पर जो ULYSSES है वो क्या कहता है, सबसे बिल्कुल क्लियर कर देता है सबके सामने कि मेरा जो बेटा है टेलीमेकस वो बिल्कुल ब्लेमलेस है, उस पर कोई भी किसी भी तरह का आरोप नहीं लगा है। सेंटर्ड इन द स्फीयर, और वो ये कहता है कि जो सेंटर्ड ऑफ द स्फीयर मतलब जो साधारण कार्य होते हैं जीवन के, ऑफ कॉमन ड्यूटीज, जो हमारे साधारण कर्तव्य होते हैं, decent not to fail in office of tenderness, साधारण कार्यों को करने में बिल्कुल असमर्थ नहीं है। इसके साथ साथ एक व्यक्ति को कैसा होना चाहिए, घर के कार्यों में हाथ बटाने वाला होना चाहिए। तो जो टेंडरनेस है उसमें भी जो ऑफिस ऑफ टेंडरनेस का मतलब होता है जो माँ के मातृत्व के कार्य होते हैं, मतलब उसकी माँ अगर जो उससे कहे कि बेटा मेरे लिए ये चीज़ लिया, तो वो वो भी ला कर देगा उसे, घर के काम भी करेगा, दो कामों में हाथ भी बटाएगा। ऐसा है मेरा बेटा, घमंडी नहीं है। वो ये बताना चाहता है कि मेरा बेटा जो है वो अपनी माँ की सहायता भी करेगा, and pay meet adoration to my household gods. और इसके अलावा जो मेरी हाउस होल्ड गॉड्स है, यानी कि वो बात करता है कि जो उसके एंसेस्टर्स हैं, जो उनका जो तौर तरीका है, जो उनके पूर्वजों का तरीका है, उनको भी वो फॉलो करेगा, उनको मानेगा। क्योंकि हम लोगों के परिवारों में क्या होता है, पूर्वजों की इज्जत करनी सिखाई जाती है, उनकी पूजा करनी सिखाई जाती है, उनके सिद्धांतों पर चलना सिखाया जाता है। ऐसा ही यहाँ पर ULYSSES के बारे ULYSSES कह रहे हैं टेलीमेकस के बारे में कि मेरा बेटा टेलीमेकस अपनी माँ की बात को भी मानेगा, जो पूर्वज हैं उनके आचरणों को भी फॉलो करेगा। व्हेन आई एम गॉन, कब? जब मैं चला जाऊंगा। He works his work and I mine and I mine. और वो कहते हैं कि वो अपना काम करेगा और मैं अपना काम करूंगा, तो मुझे चिंता नहीं है कि मेरे राज्य की देखभाल अब कौन करेगा। मेरा बेटा जो है वो मैच्योर्ड हो चुका है, वो इतना कैपेबल है, एबल है कि वो इस राज्य को संभाल सकता है और बहुत अच्छी तरह संभाल सकता है। ये बात ULYSSES कहते हैं। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट पैसेज पर आते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट पैसेज है, ध्यान से समझने की कोशिश करना। क्या कहते हैं? देयर लाइज द पोर्ट. वो ये कहते हैं देखिए वो बंदरगाह मुझे दिखाई पड़ रहा है, जहां से उनकी जो यात्रा है वो आरंभ होगी, उस स्थान को कहा गया है there lies the port. The vessel puffs her sail, और जो वेजल है, जो जहाज है, वो पफिंग कर रहा है। कहने का मतलब उसमें हवा भर रही है, वो चलने को तैयार है। आपने देखा होगा जैसे कि कोई भी गाड़ी है वो स्टार्ट हो जाती है लेकिन उसमें रेस नहीं दी जाती, तो उस प्रकार से जहाज जो है वो भी पफ कर रहा है, उसकी हवा तैयार है। इसका मतलब यात्रा के लिए निकलने के लिए जहाज तैयार है, जहाज से जाएगा ULYSSES. There gloom the dark broad sea, और देखिए वो जो डार्क ब्रोड सी है वो यहाँ से चमक रहा है, वो दिखाई पड़ रहा है, वो गहरा समुद्र जो है वो दिखाई पड़ रहा है। My mariners souls that have toiled and wrought and thought with me, वो जो मेरे मैरिनर्स हैं, वो कहता है मेरे जो साथी हैं, साथी नाविक हैं, जिन्होंने बहुत मेहनत की है और जिनके विचार मेरे से मिलते जुलते हैं, जो मेरे जैसे विचारों वाले व्यक्ति हैं और हर कष्ट को सहने के लिए तैयार रहते हैं। That ever with a frolic welcome took, और बिल्कुल उत्साह से वो वेलकम करने के लिए तैयार है, मेरा वेलकम करने के लिए तैयार है। ULYSSES कहता है मेरे स्वागत के लिए वो खड़े हुए हैं। The thunder and the sunshine and opposed, free hearts free foreheads, you and I are old. और यहां पर ULYSSES अपने साथियों को एड्रेस करते हुए कहता है मैरिनर्स को, तूफान आ सकता है, तेजी से धूप चमक, धूप जो है वो भी पूरी आवेश में आ सकती है, लेकिन हमें फ्री हार्ट्स रहना है, हमें फ्री फोरहेड्स रहना है, अपने मस्तिष्क को बिल्कुल आगे बढ़कर और कर कर और इसके अपने हृदय को बिल्कुल स्वतंत्र रखकर आगे बढ़ना है। You and I are old, तुम और मैं बूढ़े हो चुके हैं। तुम और मैं मतलब ULYSSES अपने साथियों को संबोधित करते हुए कहता है, जो साथी उसके साथ हैं, कि अब तुम और मैं बूढ़े हो चुके हैं, लेकिन बूढ़े हुए तो क्या हुए? मैंने आपसे कहा था कि अगर इंसान इंटेलेक्चुअली स्ट्रांग है, मेंटली स्ट्रांग है, तो वो किसी भी चीज को मात दे सकता है। तो यहां पर वो क्या कहता है ULYSSES, old age hath yet his honour and his toil. वृद्ध अवस्था की भी अपनी मेहनत होती है, अपना सम्मान होता है। डेथ क्लोजेस ऑल, लेकिन मृत्यु सब चीजों को बंद कर देती है। ये जो मृत्यु होती है ना, ये सारे रास्ते बंद कर देती है, इससे आगे कुछ नहीं हो सकता। But something at the end, लेकिन अभी तो कुछ करना है, तो मृत्यु से क्यों डरे? भला क्यों डरे हम मृत्यु से? Some work of noble note, कुछ श्रेष्ठ कार्य करने अभी बाकी हैं। मे येट बी डन, अभी वो किए जाने हैं। Not becoming a man that strove with gods, और हमें ऐसा व्यक्ति नहीं बनना जो भगवान के सामने लड़ाई करे या संघर्ष करे। नो, ऐसा नहीं करना। अभी तो हमें बहुत सी चीजों की प्राप्ति करनी है। मैं भगवान से लड़ूं कि हे भगवान तूने मुझे टाइम नहीं दिया, बड़ी जल्दी बुला लिया, ऐसा नहीं होने वाला। जो जीवन मिला है उसमें ही प्राप्ति करनी है और उसमें इस तरह से करेंगे कि भगवान भी याद रखे कि क्या काम किया है इसने। The light begin to twinkle from the rocks, और वो कहता है देखो चट्टानों से वो प्रकाश दिखाई पड़ रहा है। द लॉन्ग डे वेन्स, और जो दिन है वो ढल रहा है। द स्लो मून क्लाइम्स, और जो चंद्रमा है वो धीरे धीरे ऊपर की तरफ बढ़ रहा है। The deep moan round with many voices, और समुद्र में कराहने की सी अलग अलग अजीब सी आवाजें आ रही हैं। Come my friends, it is not too late to seek a newer world. मेरे दोस्तों मेरे साथ आओ, अभी देर नहीं हुई है और हमें एक नए संसार की प्राप्ति करनी है, आगे बढ़ना है, नए संसार की प्राप्ति करनी है। Push off and sitting well in order and smite and sounding furrows. और वो ये कहता है बस अब अपने जहाज को आगे की तरफ हमें रवाना कर देना है। इसके अलावा अपने अपने स्थान ले लेने हैं और इसके साथ साथ इन जो उठती हुई समुद्र की लहरें हैं इनका सामना हमें अपनी पूरी शक्ति के साथ करने के लिए तैयार रहना है। For my purpose holds the sail beyond the sunsets and the baths of all the western stars until I die. और वो क्या कहता है, जो पर्पस है हमारा, जो उद्देश्य है, वो क्या करना है, सूरज के छिपने से पहले हमें स्नान करना है। जब तक ये सूरज छिपता है उस सूरज के छुपने से पहले हमें स्नान करना है। और किसमें स्नान करना है? वेस्टर्न स्टार्स में स्नान करना है, पश्चिमी सितारों में स्नान करना है। अनटिल आई डाई, जब तक मेरी मृत्यु होती है। अब ये वेस्टर्न स्टार्स क्या है दोस्तों? यहां पर जो वेस्टर्न स्टार कहा गया है दोस्तों, ये the western part of the sea कहा गया है, समुद्र का जो पश्चिमी भाग है। कहने का मतलब मुझे दूसरे देश में पहुंच जाना है और वहां पर उस अनट्रेवल्ड वर्ल्ड को मुझे देखना है। जब तक सनसेट होता है तब तक मुझे वेस्टर्न स्टार्स में स्नान करना है। वो ये बात कहता है। It may be that the gulf will wash us down, हो सकता है समुद्र की लहरें हमें डुबो दें। दोस्तों बहुत सारी चीजें होती हैं, जब कठिन रास्ते पर निकल रहे हैं तो ऑब्स्टिकल्स तो आनी है, परेशानी तो आनी है, लेकिन जो उन परेशानियों से लड़ता है वही तो सिकंदर बनता है।
तो यहां पर क्या कहते हैं, it may be that the gulls will wash us down, हो सकता है वो लहरें हमें डुबो दें। It may be we shall touch the happy isle, हो सकता है उस हैप्पी आइल पर जो वो खुशहाल महाद्वीप है उस तक हम पहुंच जाएं। कहने का मतलब the destination we are moving towards, we reach there by the time, हम समय पे, पे वहां पर पहुंच जाएं, ये हो सकता है। And see the great Achilles whom we knew knew, और वो ये कहते हैं अरे ग्रेट एकिलिस की तरफ सोचो। यहां पर दोस्तों मोटिवेट कर रहा है ULYSSES अपने साथियों को एकिलिस का उदाहरण देकर कि उस एकिलिस की तरफ देखो जिसको हम जानते हैं। अब दोस्तों ये एकिलिस कौन था? ये ग्रीक का ही एक महान योद्धा था और ये दोस्तों वो वो योद्धा था जो ट्रोजन वॉर में लड़ा था और ट्रोजन वॉर में वन ऑफ द हीरोज हम एकिलिस को भी कह सकते हैं। और इन्होंने ट्रोजन के हीरो हेक्टर को मार दिया था। जो वॉर ऑफ ट्रॉय हुआ था उसमें हेक्टर को मारने वाला, हेक्टर जो कि एक सूरवीर था, बलशाली था ट्रोजन्स की तरफ से, उसको मारने वाला कौन था? एकिलिस था। और उस एकिलिस को का उदाहरण यहां पर दिया गया है। तो वो कहते हैं कि एकिलिस की तरफ ध्यान दो जिसको हम जानते हैं। Though much is taken much abides, बहुत कुछ हमने प्राप्त कर लिया लेकिन अभी भी बहुत कुछ बचा है। दोस्तों ये जिंदगी में उतार लो अपनी lines, the much is taken and much abides, कि बहुत कुछ प्राप्त कर लिया लेकिन बहुत कुछ बच-, बचा है। जो बचा है उसकी प्राप्ति में लग जाओ, उसकी मेहनत के लिए लग जाओ, दिन रात एक कर दो, दिल से करो तो सफलता मिलेगी। तो यहां पर वो ULYSSES भी यही कहता है, though much is taken much abides, कि बहुत कुछ प्राप्त कर लिया, बहुत कुछ बचा है। And though we are not that strength which in old days, अब हम वैसे नहीं रहे हैं जैसे हम पुराने दिनों में हुआ करते थे। अब वो शक्ति हमारे पास नहीं रही है, क्योंकि बुढ़ापे में शरीर कहीं ना कहीं कमजोर तो पड़ ही जाता है ना, लेकिन जिसकी will power strong हो वो व्यक्ति कुछ भी कर सकता है। उम्र कुछ नहीं कर सकती, उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकती। तो वो ये कहता है कि अब हम वो शक्तिशाली नहीं रहे हैं जैसे कि पुराने दिनों में हुआ करते थे। मूव्ड अर्थ एंड हेवन, हमारे अंदर इतनी ताकत थी कि हम पृथ्वी और आकाश को हिलाने की शक्ति रखते थे, इतने शूरवीर थे, इतने ताकतवर थे। That which we are we are, लेकिन अब जो हम हैं वो हम जानते हैं ना हम क्या हैं। लेकिन one equal temper of heroic hearts, लेकिन आज भी हमें वही हीरोइक हार्ट रखना होगा, वो साहसी हृदय लेकर आगे बढ़ना होगा। Made weak by time and fate, समय ने हमें और भाग्य ने हमें कमजोर कर दिया है। बट स्ट्रॉन्ग इन विल, लेकिन इच्छा शक्ति में हम पूरी तरह से स्ट्रॉन्ग हैं, पूरी तरह से शक्तिशाली हैं। To strive, to seek, to find and not to yield. हमें चीज़ों की खोज करनी है, हमें संघर्ष करना है, चीज़ों की प्राप्ति करनी है, लेकिन समर्पण नहीं करना, समय के आगे खुद को समर्पित नहीं कर देना, आत्मसमर्पण नहीं करना है। अगर जो आत्मसमर्पण कर दिया तो यात्रा पूरी नहीं हो पाएगी, लेकिन यात्रा पूरी करनी है तो ये समर्पण नहीं करना है, केवल हीरोइक हार्ट्स लिए आगे बढ़ते रहना है, तभी हम कुछ कर पाएंगे। दोस्तों ये बात ULYSSES अपने साथियों से कहता है। तो दोस्तों ये थी पोएम ULYSSES, जो मैंने आपको बहुत ही आसान से शब्दों में समझाने की कोशिश की। उम्मीद है कि आपको अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में रिप्लाई करके ज़रूर बताएं। Thank you very much. Yours Dr.Sachin Goswami.